नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का, स्वागत है आपका study iq एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे अगर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी के बीच में स्प्लिट होता है तो इलेक्शन symbol को कौन यूज करता है। आप थोड़े दिन से न्यूज सुन रहे होंगे, वैसे हम पहले भी इस बारे में चर्चा कर चुके हैं ljp के स्प्लिट की, चाचा भतीजा का विवाद आप देख ही रहे होंगे। अब ऐसे में अब हाल ही में जैसे थर्टीएथ सितंबर को bihar में बाई इलेक्शन है, तो ऐसे में ljp का जो symbol है वो कौन सी पॉलिटिकल पार्टी यूज करेगा, मतलब दोनों में से कौन सा फैक्शन यूज करेगा। अगर आप ljp के symbol की हम बात करें तो ये बंगलो जो है Lok Janshakti Party का काफी लंबे समय से रहा है। तो इस इलेक्शन symbol में स्प्लिट के बाद, दोनों पॉलिटिकल पार्टीज के स्प्लिट के बाद अब दोनों ही इस पर क्लेम कर रही हैं। तो ऐसे में election commission का दायित्व बन जाता है, उनकी ड्यूटी बन जाती है कि वो इस मैटर को रिजॉल्व करें। बहुत बार ऐसा होता है, इनफैक्ट पीछे भी होता है, 1970 से लेके अब तक कितनी बार कांग्रेस का स्प्लिट हुआ है, एआईएडीएमके का स्प्लिट हुआ है, election commission हमेशा रिकोर्स के लिए आया है। तो अभी फिर से election commission से डिमांड की जा रही है कि आप बताएं कि कौन इस पॉलिटिकल पार्टी को, कौन इस पॉलिटिकल symbol को यूज करेगा। अभी के लिए स्टेटस को मेंटेन रखने के लिए election commission ने इस symbol को फ्रोजन कर दिया है, कोई भी अभी से यूज नहीं करेगा जब तक election commission फाइनल एक डिसीजन पे ना आ जाए कि ये symbol किसको बिलोंग करता है। अच्छा, अब यहाँ पे कमीशन का क्या कहना है, देखो कमीशन ये कहना है का ये कहना है कि neither of the two groups shall be permitted to use the name of Lok Janshakti Party simpliciter, they shall be known by such name may choose. ठीक है, वो कोई और नाम अभी के लिए रख सकते हैं, उनको अलग सिंबल्स अलॉट किए जाएंगे फिलहाल के इलेक्शन के लिए फ्री symbol से। तो पहले जानते हैं एग्जैक्टली ये सिंबल्स का क्या प्रोविजन है और कैसे इन सिंबल्स को election commission जो है अलॉट करती है। ओवर द टाइम ये सिंबल्स जो election commission की पावर में रहे हैं, election commission इन्हें अलॉट करती आई है। तो पहले हम बात कर लेते हैं एग्जैक्टली सिंबल्स की नीड क्यों होती है। देखिए, जब हमने इलेक्शन स्टार्ट किए थे, जब 1950 में भारत आज़ाद हुआ था, तो एक <clears throat> वर्ल्ड ओवर पॉलिटिकल पार्टीज का नॉर्म हमने देखा था कि पॉलिटिकल पार्टीज जो है वो अपने symbol से भी जानी जाती हैं। देखिए, नाम जो है इलेक्ट कैंडिडेट्स के बदलते रहते हैं, नए कैंडिडेट्स आते जाते रहते हैं, तो इसमें बहुत कंफ्यूजन हो जाती है। प्लस अगर कोई हमारा वोटर इलिटरेट है तो कैसे आइडेंटिफाई करेगा उसे किसे वोट देना है। तो ऐसे में इलेक्शन का, का जो सिंबल्स होते हैं बहुत हैंडी होते हैं। तो election commission ने क्या किया, एक इलेक्शन symbol ऑर्डर निकाला, उसमें एक लिस्ट ऑफ सिंबल्स जो है वो अपने पास मेंटेन रखती है। अब ये symbol दो तरह से डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं। देखिए, अगर हम बात करें पॉलिटिकल पार्टीज की, तो दो तरह से पॉलिटिकल पार्टीज देश में होती हैं। एक होती है रिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टी, एक होती है अनरिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टी। रजिस्टर्ड दोनों होती हैं, recognise unrecognise. Recognise political party दो लेवल पे रिकॉग्नाइज की जाती है, नेशनल लेवल पे, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि कितनी नेशनल लेवल पे रजिस्टर्ड पार्टीज हैं, और उसके बाद बहुत सारी स्टेट लेवल पे रजिस्टर्ड पार्टीज हैं। अब इनके जो इलेक्शन सिंबल्स होते हैं ये फिक्स होते हैं। जैसे हम बात करें कमल का फूल बीजेपी का फिक्स है, लंबे समय से यही चलता रहे, यही चलता रहेगा। कांग्रेस का हाथ फिक्स है, यही चलता रहेगा।
तो ये जो इलेक्शन सिंबल्स होते हैं रिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टीज के फिक्स होते हैं, इसे कोई और नहीं यूज कर सकता देश भर में कहीं भी। लेकिन जो अनरिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं ये time to time, election to election इनके सिंबल्स जो हैं वो बदलते रहते हैं। एक फ्री लिस्ट ऑफ सिंबल्स इनको पकड़ा दिया जाता है और इसी में से इनको ये symbol यूज कर या एक symbol चूज करना होता है उस पर्टिकुलर इलेक्शन के लिए। अगली बार अगर ये फिर से इलेक्शन लड़ेगी तो हो सकता है इन्हें कोई नया symbol मिल जाए, या वो एक symbol देश भर में अलग अलग जगहों पे अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी को भी दिया जा सकता है उतने समय के लिए। तो ये होता है पूरा symbol के पीछे का जो पूरा सब्सटेंस रहता है, जिस तरह से एलोकेट किए जाते हैं। तो जानेंगे इस वीडियो में कि election commission अब इस ljp के मैटर में क्या करने जा रही है। आप studyiq पे विभिन्न माध्यमों से हमसे जुड़ सकते हैं। मेरे जितने भी पीडीएफ आते हैं इसके लिए आप मुझे यहाँ फॉलो कर सकते हैं। कपिल लाइव टेलीग्राम चैनल पे आप मुझे एट द रेट कपिल सिक्का ट्विटर हैंडल पे भी फॉलो कर सकते हैं। अब देखते हैं पहले एग्जैक्टली डिस्प्यूट मैकेनिज्म या डिस्प्यूट रिड्रेसल में election commission की क्या पावर्स हैं और किस तरह से वो पॉलिटिकल पार्टीज के स्प्लिट को केटर करती है। देखो, symbol ऑर्डर 1968 आया, वहां पे यह कहा गया कि जब भी कमीशन सेटिस्फाइड है कि दो राइवल सेक्शन एक पॉलिटिकल पार्टी में रिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टी में बन चुके हैं, याद रखिएगा ये रिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टी में ही चलता है। अभी मैंने आपको रिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टी का कॉन्सेप्ट समझाया। तो रिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टी में जब भी कोई स्प्लिट आता है तो ड्यू डिलीजेंस के बाद कमीशन जो है वो डिसाइड करेगी, हियरिंग करेगी प्रॉपर और डिसीजन लेगी कि वो symbol और पार्टी का नाम किस फैक्शन को जाएगा। ljp के एग्जाम्पल से समझते हैं। चाचा भतीजा के बीच में विवाद है। चाचा का कहना है कि भाई मेरे पास सारे एमपीज हैं, ठीक है, सिटिंग एमपीज सब मेरे पास हैं। भतीजे का कहना है कि भाई मेरे पिताजी की पॉलिटिकल पार्टी है, उन्होंने स्टैब्लिश की पॉलिटिकल पार्टी का वर्चस्व या वजूद जो है वो, वो मेरे से ही है या मेरे पिताजी से था। अब यहाँ पे election commission ये तो देखेगी नहीं कि आपको पॉलिटिकल पार्टी हेरिडिटरी मिली है, आपके पिताजी बना के गए थे तो आज आपको मिलेगी, ऐसा तो कुछ है नहीं प्रावधान। वो तो ये देखेगी कि इस समय मेजॉरिटी एमपीज किसके पास है। मेजॉरिटी एमपीज कहीं ना कहीं चाचा के पास है, तो चांसेस हैं कि उनको ये पॉलिटिकल पार्टी मिल जाए। अगर ऐसे में बिल्कुल डिस्प्यूट रिजॉल्व नहीं होता तो फिर उस पॉलिटिकल पार्टी को खत्म कर दिया जाएगा और दोनों से कह दिया जाएगा अपनी नई पॉलिटिकल पार्टी बना लो। तो यहाँ पे यही होगा कि दोनों सेक्शंस को सुनने के बाद कमीशन जो है वो एक डिसीजन देगी और जो भी डिसीजन होगा वो दोनों सेक्शंस पे बाइंडिंग होगा। ये चीज यहाँ पे दी हुई है। तो जैसे मैंने आपको बताया प्रकरण कैसे चलेगा, बिल्कुल ऐसे ही चलेगा, दोनों को बिठाया जाएगा, दोनों की बात समझी जाएगी, फिर election commission एक डिसीजन पे आएगी और बता देगी कि ये हमारा डिसीजन है। दोनों सेक्शंस को, दोनों फैक्शंस को ये बात माननी पड़ेगी। अच्छा, जब बात आती है रिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टी में, तो रिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टी में तो हमेशा election commission कहता है कि खुद से सुलझा लो, क्योंकि आप रिकॉग्नाइज हो नहीं, symbol को लेकर लड़ाई है नहीं, पार्टी का वजूद है नहीं। अब मैंने कोई एबीसी पॉलिटिकल पार्टी बना ली, वजूद है नहीं, कल को मैं और मेरे बाकी पॉलिटिकल मेंबर्स के बीच में कोई विवाद हो जाए, कोई भी डिस्प्यूट हो जाए, तो election commission को पता है यार छोटी सी पॉलिटिकल पार्टी है, देश दुनिया में कोई जानता है नहीं इस पॉलिटिकल पार्टी को, इनके चक्कर में नहीं रखना। तो यहाँ पे ये जो पूरा प्रकरण है, जो पूरा डिस्प्यूट रिड्रेसल का मैकेनिज्म है, ये सिर्फ और सिर्फ रिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टी के लिए काम करता है। याद रखिएगा, इस तरह से आपसे स्टेटमेंट पूछा जा सकता है, ठीक है। तो अब ये जो ljp है ये स्टेट लेवल पे रिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टी है।
अब कौन सी पार्टी रिकॉग्नाइज स्टेट लेवल पे होती है, कौन सी नेशनल लेवल पे होती है, हमने और वीडियोस में भी कवर किया हुआ है, वो इस वीडियो की विषय, वीडियो की चर्चा का विषय नहीं है। अच्छा, देखते हैं कि हिस्टोरिकली election commission ने कैसे काम किया। बड़े दिल-, दिलचस्प यहाँ पे किस्से हैं, बड़े अच्छे अच्छे किस्से हैं कांग्रेस को लेके, किस तरह से इंदिरा गांधी को भी एक बार जो है कांग्रेस का अपना बुलक कार्ट वाला, जो ओरिजिनल कांग्रेस का symbol था वो ये नहीं था जो आज आप देखते हैं, वो एक बुलक कार्ट हुआ करती थी, उसको छोड़ के काफ एंड काउ का symbol अपनाना पड़ा। तो जानते हैं एग्जैक्टली कैसे कैसे हुआ। देखो, 68 से पहले जब तक ये इलेक्शन ऑर्डर रूल नहीं आए थे, तब इससे पहले नोटिफिकेशन के through conduct of election rules 1961 लाया गया था, उसी से डिस्प्यूट मैकेनिज्म या डिस्प्यूट रिड्रेसल होता था। सबसे बड़ा हाई प्रोफाइल केस 1968 में देखा गया, तभी फिर इलेक्शन symbol ऑर्डर जो है वो पास किए गए। हुआ क्या था कि यहाँ पे सीपीआई का स्प्लिट हुआ, पहली बार स्प्लिट देखा गया सीपीआई का, सीपीआई मार्क्सिस्ट में और सीपीआई में, तो स्प्लिट में पहली बार यहाँ पे election commission की रूलिंग चली। Election commission ने सीपीआई एम को रिकॉग्नाइज किया। कैसे रिकॉग्नाइज किया? उन्होंने ये देखा कि सीपीआई एम के पास ज़्यादा कैंडिडेट्स हैं सीपीआई के कंपैरिजन, तो जो ओरिजिनल symbol था वो सीपीआई एम को दे दिया गया और सीपीआई से बोल दिया गया कि आप अपना अलग symbol बना लो। अब यहाँ पे इसके बाद फिर से पैरा 15 का यूज किया गया 1968 के इंडियन नेशनल कांग्रेस के स्प्लिट में। आपको याद होगा इंदिरा गांधी के टाइम पे जो उस समय के <clears throat> ओल्डर मेंबर्स थे, निरंजन की हम बात करें, के कामराज की बात करें, ठीक है, तो ये ओल्डर जो मेंबर्स थे इनमें और इंदिरा गांधी में एक स्प्लिट था। अब इस स्प्लिट के चलते कांग्रेस दो पार्ट्स में डिवाइड हुई। जो पूरा स्प्लिट था वो, वो एक इलेक्शन को लेके था, प्रेसिडेंट के इलेक्शन को लेके था। जब जाकिर हुसैन की ऑफिस में डेथ हो गई तो उनके बाद दो कैंडिडेट्स आ गए कांग्रेस की तरफ से। एक, एक कैंडिडेट को कांग्रेस सपोर्ट में इंदिरा सपोर्ट करती थी और एक कैंडिडेट को बागी कांग्रेस सपोर्ट करती थी। अब इसको लेके पूरी कांग्रेस में आपस में विवाद रहा। जो कांग्रेस के ओल्डर मेंबर्स थे, जो नेहरू के ज़माने के मेंबर्स थे, वो चाहते थे कि इंदिरा को हम साइडलाइन करें। इंदिरा चाहती थी कि नहीं, मेरे पास पावर रहे। तो ये पूरा का पूरा जो प्रकरण था, इसके चलते इलेक्शंस हुए। इलेक्शन में इंदिरा के जो कैंडिडेट थे वो जीते और गिरी के जीतने के बाद, वीवी गिरी जो थे वो <clears throat> इंदिरा की तरफ से कैंडिडेट थे या फिर इंदिरा के सपोर्ट के कैंडिडेट थे हम कह सकते हैं। अब गिरी के जीतने के बाद कांग्रेस में स्प्लिट आ गया। कांग्रेस जो है दो पार्ट में डिवाइड हो गई, Congress O and Congress R. Requisitionist Indira के पास चली गई और कांग्रेस ओ जो है वो बाकी ओल्डर मेंबर्स के पास, कांग्रेस ऑर्गेनाइजेशन ओल्डर मेंबर्स के पास चली गई। अब यहाँ पे फिर विवाद हुआ कि अब ये जो कांग्रेस का ओरिजिनल बुलक कार्ट वाला symbol था ये कौन यूज करेगा। तो यहाँ पे election commission ने ये देखा कि वेट किसके पास है। उन्होंने देखा कि वेट कांग्रेस ओ के पास है, कांग्रेस ओ इस समय थोड़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ थी, तो यही कहा कि ठीक है, ओल्डर कांग्रेस जो है उसने अपना पार्टी symbol रिटेन कर लिया, pair of bullock carrying a yoke, जबकि इंदिरा ने एक अपना नया जो है 1971 के इलेक्शंस के लिए symbol बना लिया। तो ये था वो symbol, जैसा कि आप देख रहे हैं काउ को पहले भी पॉलिटिक्स में लाया जा चुका है। तो एग्जैक्टली यही हुआ कि vote for calf and cow, forget all others now. तो ये उस समय का 1971 के इलेक्शन का नारा था। तो बहुत एमिकेबली प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो गई, क्योंकि दोनों ने डिसाइड कर लिया। इंदिरा बोली देखो मेरा नाम बहुत चलता है तो मुझे symbol मैं जो भी रखूंगी लोग उससे अट्रैक्ट होंगे ही होंगे, लोग मुझे वोट देने आएंगे। जबकि कांग्रेस ओ को लगा कि नहीं, हम एक पुरानी पॉलिटिकल पार्टी चलते आ रहे हैं, हमें पुराना symbol चाहिए। इसके बाद ये इस तरह के जो डिस्प्यूट्स हैं वो समय समय पे आते रहे, समय समय पे डिस्प्यूट जो है वो कोर्ट में भी जाते रहे। तो कोर्ट ने भी ये देखा कि जो मेजॉरिटी प्रिंसिपल है ना उससे डिस्प्यूट को आप रिजॉल्व कर सकते हैं। आप ये देखिए कि जब एक ऑर्गेनाइज पॉलिटिकल पार्टी में स्प्लिट आता है तो मेजॉरिटी एमपीज एमएलएस किस साइड खड़े हैं, जिस साइड खड़े हैं ओरिजिनल नाम पार्टी का और ओरिजिनल symbol उसको दे दिया जाए। बाकी जो कम परसेंटेज वाले जो साइड है उनको बोलो कि आप नया पॉलिटिकल नाम, नया पार्टी का नाम ढूंढ लो और नया symbol ढूंढ लो। तो यहाँ पे election commission ने स्ट्रेंथ बेसिस पे कई बार डिसाइड किया है कि पार्टी ऑर्गेनाइजेशन में क्या स्ट्रेंथ है। अच्छा, एक बार इससे उल्टा भी हो गया, ए I D M के की बात है 87 में, आपको याद होगा, अब तो आपने थलावी मूवी भी देख ली होगी। तो एम जी रामचंद्र के चंद्रन के जाने के बाद जब स्प्लिट हुआ, स्प्लिट हुआ जयललिता और रामचंद्र की वाइफ जानकी के बीच में, ज़्यादा जो सपोर्ट था वो जानकी के साथ था, लेकिन फिर भी election commission ने यह देखा कि एम जयललिता जो है वो सब्सटेंशियल सपोर्ट लेके बैठी हैं, लेकिन फाइनली क्या हुआ कि फाइनली ये हुआ कि जो इलेक्शन symbol है और जो ओरिजिनल नाम है वो जयललिता के पास पहुंचा। रीअप्रोचमेंट हुआ, कोर्ट गए, वो पूरा मैटर जो है वो वहीं पे रिजॉल्व किया गया। फाइनली ये देखा गया कि नहीं, ए आई ए डी एम के का नाम जो कैरी करेंगी वो आपकी <clears throat> जयललिता कैरी करेंगी। अब इसके बाद हमने अभी अभी बात की है कांग्रेस ओ कांग्रेस आर की। इसके बाद भी और छोटे छोटे जो पॉलिटिकल स्प्लिट्स हैं वो होते रहे। जनता दल के स्प्लिट की बात करें, कांग्रेस में से जनता दल निकली। उसी बाद आप देखेंगे कि ममता बनर्जी ने भी जो अपनी पार्टी तृणमूल कांग्रेस बनाई है वो भी कांग्रेस से ही निकल के बनाई है। बीजेडी जो बनी वो भी एक स्प्लिट से बनी। तो ये सारी political parties over the time split होता रहा और ये नई नई पॉलिटिकल पार्टीज बनती रही, इसलिए इन्होंने कभी पुराने सिंबल्स की डिमांड नहीं की। ये स्टेट वाइज पार्टीज बनी, इन्होंने स्टेट में जाके अपना खुद से वर्चस्व और अपना नया symbol स्टैब्लिश किया। 1997 की बात है, election commission ने नई पॉलिटिकल पार्टीज को रिकॉग्नाइज करने से मना कर दिया था। यहाँ पे election commission ने यह कहा कि लेट अस से स्प्लिट होके कोई नई पॉलिटिकल पार्टी बन जाती है, लेकिन उस पॉलिटिकल पार्टी के पास कोई खास वोट बैंक नहीं है या फिर आप खास कोई मेंबर्स नहीं है, कोई खास सपोर्ट नहीं है, ठीक है, तो इसलिए हम आ, हम उस पॉलिटिकल पार्टी को रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे एज अ स्टेट पार्टी, उनको फिर से इलेक्शन लड़के आना पड़ेगा। मतलब क्या है, मतलब ये लेट अस से कि कांग्रेस में से हम कहें तृणमूल कांग्रेस बनी 1998 में। अब तृणमूल कांग्रेस कह रही है कि क्योंकि हम कांग्रेस में से आए हैं, आप हमें स्टेट लेवल पे रिकॉग्निशन दो।
Election commission ने मना कर दिया। Election commission ने कहा आप नया, नई पॉलिटिकल पार्टी ट्रीट किए जाओगे, आप फिर से इलेक्शन लड़ो, नया इलेक्शन लड़ो, और नए इलेक्शन में जो रिजल्ट्स आएंगे उसके उसके बिहाफ पे हम आपको स्टेट रिकॉग्निशन या आगे चल के नेशनल रिकॉग्निशन देंगे। ठीक है, तो ये चीज़ आप याद रखिएगा कि अब अगर एलजे, अगर हम देखें Lok Janshakti Party का स्प्लिट होता है और चाचा के पास ओरिजिनल पार्टी चली जाती है, भतीजे के पास नई पॉलिटिकल पार्टी आ जाती है, तो वो नई पॉलिटिकल पार्टी अनरिकॉग्नाइज्ड बनेगी। अब वहाँ पे भतीजे को प्रूव करना होगा, इलेक्शन जीतना होगा, तभी Election Commission जो है वो उनको रिकॉग्निशन देगी। अब यहाँ पे एक नया रूल लाया गया कि कोई भी अगर सेपरेट स्प्लिंटर ग्रुप आता है, कोई भी नया ग्रुप आता है, वो स्प्लिट स्प्लिट होके आता है, तो स्प्लिंटर ग्रुप को दोबारा से अपने आप को स्टैब्लिश करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट बात हो जाती है। उसको पुराना कुछ नहीं मिलेगा पॉलिटिकल पार्टी से, उसको नई पॉलिटिकल पार्टी स्क्रैच से फिर से बिल्ड करनी पड़ेगी और जैसी परफॉर्मेंस होगी वैसा ही हम डिसाइड करेंगे कि रिकॉग्निशन देना है या नहीं देना। तो याद रखिएगा रिकॉग्निशन जो है वो Election Commission डिसाइड करती है। अच्छा, ऐसा एक बहुत फेमस स्प्लिट आपको याद होगा 2017 में भी हुआ, बाप बेटे के बीच में हुआ। अब यादव जी दोनों आपस में, दोनों की लड़ाई हुई। तो अब ऐसा था साइकिल कौन चलाएगा ना, पिताजी बोले भाई साइकिल तो मैंने स्टैब्लिश की है, बेटा बोले कि नहीं हेरिडिटरी तो साइकिल मेरी बनती है। तो इसको लेके भी एक डिस्प्यूट रहा काफ़ी लंबे समय। तो पैनल ने इंटरिम जो था फ्रीज कर दिया था पार्टी का symbol जब तक दोनों के बीच में रिकॉग्निशन, जब तक दोनों के बीच में रिजोल्यूशन नहीं आएगा। लेकिन हाँ, ये नौबत जो है बहुत आगे नहीं बढ़ी, बीच बचाव हो गया था। पॉलिटिकल पार्टी में जो आपस में डिस्प्यूट था, जो दोनों मतभेद थे फादर सन डुओ में, उसे रिजॉल्व कर दिए गए और फाइनली समाजवादी पार्टी जो है फिर से पहले की तरह साइकिल लेके आगे चल पड़ी। अब ये एग्जैक्टली यहाँ पे दोनों के बीच में लेटेस्ट से स्प्लिट आता तो ये एक बड़ी दिक्कत हो जाती कि कौन यूज़ करेगा इस इस साइकिल को, क्योंकि साइकिल एक काफ़ी, देखिए अब देखिए अगर आप यादव्स की बात करते हैं तो समाजवादी पार्टी का एक अच्छा पकड़ है ओबीसी वोट बैंक में, और ऐसे में अगर स्प्लिट हो जाता है तो फिर दोनों को प्रॉब्लम आनी थी। तो दोनों ने एमिकेबली एक सॉल्यूशन निकाला और आगे इक्वल फुटिंग पे बढ़ने लगे। तो इस तरह के इंस्टेंसेस पहले भी आते रहे हैं। आप देखेंगे 2011 में दो फैक्शंस थे उत्तराखंड क्रांति दल में, उन्होंने चेयर का स्टेक क्लेम किया, लेकिन वही दोनों को मना कर दिया गया कि आप पुराना symbol नहीं मिलेगा, दोनों को नए सिंबल्स दे दिए गए। तो ये टाइम टू टाइम जो है केस टू केस बेसिस पे Election Commission डिसाइड करती है। तो याद रखिए इलेक्शन symbol ऑर्डर 1968 तो यही कहता है कि आप Election Commission के पास कंप्लीट डिस्क्रिशन और पावर है कि वो डिसाइड करे कि किसको पुराना symbol देना है, किसको पुरानी पॉलिटिकल पार्टी देनी है। जो भी Election Commission का डिसीजन होगा वो फाइनल होगा, उसे चैलेंज नहीं किया जाएगा। पॉइंट नंबर वन। कोर्ट ने भी इंटरवीन करते हुए कहा है कि रिलेटिव स्ट्रेंथ प्रिंसिपल को फॉलो करो। सादिक अली केस में कहा था 1971 में ठीक है, तो कोर्ट ने क्लियरली कहा था कि आप एक रिलेटिव स्ट्रेंथ प्रिंसिपल को फॉलो करो। आप ये देखो कि जब भी पॉलिटिकल पार्टी स्प्लिट होती है, हम यहाँ पे ljp की बात कर रहे हैं, जो पॉलिटिकल पार्टीज के पास या जिस ग्रुप के पास, स्प्लिंटर ग्रुप के पास ज्यादा स्ट्रेंथ है, मेजॉरिटी टेस्ट कर लो कि ज्यादा एमपीज एमएलएस किसके पक्ष में है। यहाँ पे आप देख रहे हैं ज्यादा एमपी एमएलएस पशुपतिनाथ के पक्ष में है। तो फिर ऐसे में कोर्ट के सादिक अली जजमेंट के हिसाब से ये symbol जो है, जो बंगले का symbol है, वो जाना चाहिए पशुपतिनाथ को, और ljp भी पशुपतिनाथ को मिलनी चाहिए, ऐसा कोर्ट के जजमेंट भी कहती है। और अगर आप एक पूरा 1968 से अब तक का election commission का काम करने का तरीका देखेंगे तो वो भी यही कहता है। तो कमीशन तब से इसी अप्रोच को बार बार फॉलो करती है, न्यूमेरिकल मेजॉरिटी को फॉलो करती है। तो यहाँ पे भी हम आशा करते हैं कि कोर्ट इसी कमीशन जो है इसी न्यूमेरिकल मेजॉरिटी को फॉलो करते हुए फाइनल डिसीजन यही देगी कि ये पॉलिटिकल पार्टी जो है या फिर जो पशुपतिनाथ हैं उन्हीं को ओरिजिनल पॉलिटिकल पार्टी मिलेगी, ओरिजिनल साइन मिलेगा बंगलों का, ठीक है। तो एंड यहाँ पे भतीजे साहब को नई पॉलिटिकल पार्टी स्टैब्लिश करनी पड़ेगी। तो आशा करता हूँ ये क्लियर हो गए होंगे आपको। फैक्ट्स जितने इंपॉर्टेंट थे exam पॉइंट ऑफ व्यू से सब मैंने बता दिए, इसके बाहर कोई फैक्ट आपको नहीं पढ़ना है। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.